हेलो प्यारे बच्चों, EAD परिवार में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये पावर ग्रिड की वैकेंसी की कुछ डिटेल यहाँ पर है कि किस रीजन में किस ब्रांच के कितने फॉर्म रिसीव हुए पावर ग्रिड को, इसका कुछ एक डाटा आया है। तो देखिए, जैसे सीसी यानी कि जो सेंट्रल ऑफिस है, इसमें टोटल तीन सौ चौंसठ फॉर्म रिसीव हुए हैं। ई आर वन में चौबीस सौ इक्यानवे फॉर्म फिल हुए हैं। ई आर टू में सोलह सौ चार फॉर्म प्राप्त हुए। उड़ीसा में नाइन एट्टी थ्री, नॉर्थ ईस्ट की अगर हम बात करें तो एक हज़ार इकतीस, एन आर फर्स्ट में अड़तीस सौ तेरह, एन आर टू में सत्रह सौ सैंतीस, एन आर थर्ड में चौहत्तर सौ सतासी। अरे वाह, मतलब एन आर थर्ड में सबसे ज्यादा फॉर्म अप्लाई हुए हैं। उसके बाद एस आर वन में अट्ठाईस सौ चालीस और एस आर टू में अट्ठारह सौ उनतालीस फॉर्म मिले हैं और डब्ल्यू आर फर्स्ट में छब्बीस सौ चौंतीस और डब्ल्यू आर सेकेंड में उनतालीस सौ। यानी कि अगर देखा जाए तो भाई यहां से एन आर जो थर्ड है ये विजेता है, यहां सबसे ज्यादा लोगों ने फॉर्म को भरा है। अच्छा, टोटल अगर फॉर्म पावर ग्रिड को प्राप्त हुए हैं तो यह है तीस हजार सात सौ उनसठ। यार जिस हिसाब से वैकेंसी है तो ठीक है, और इतने तो एक्सपेक्टेड रहते भी है, सेंट्रल लेवल की वैकेंसी है तो इतने नॉर्मली एक्सपेक्टेड है कि इतने फॉर्म तो जाएंगे, लेकिन बाकी के कंपैरिजन में इसमें जो नंबर ऑफ एप्लीकेशन है वो कम है, क्योंकि इसमें परसेंटेज का भी एक इशू रहा है। डिप्लोमा ट्रेनी सिविल के लिए टोटल जो फॉर्म है वो है अट्ठासी सौ अस्सी, क्योंकि यहाँ वैकेंसी भी कम रही है तो लोगों ने कम भरे हैं। बाकी अन्य वैकेंसीज को लेकर भी, जैसे जूनियर ऑफिसर ट्रेनी एचआर वाले थे तो यहाँ पर इक्कीस सौ अट्ठावन फॉर्म भरे गए हैं। जूनियर ऑफिसर ट्रेनी फाइनेंस में सोलह सौ छत्तीस फॉर्म भरे गए हैं और जी असिस्टेंट ट्रेनी के यहाँ पर सोलह सौ छत्तीस ये हो गए जी, इसमें उड़ीसा एस आर टू में यही वाले यहाँ। अच्छा, तो ये टोटल अपना फॉर्म भरे गए हैं पावर ग्रिड के, ये डिटेल भी पावर ग्रिड ने दे दी। और ये कहीं ना कहीं एक बढ़िया वैकेंसी है। ये सिर्फ जो दिए हैं ये डिप्लोमा ट्रेनी के लिए थे, जो हमारी सुपरवाइजर ट्रेनी वाली है वो अलग वैकेंसी है, जो सेवेंटी वैकेंसी थी, तो ये केवल अलग वैकेंसी की एक डिटेल है। अपना लगे रहो, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आप लोगों को मिली है। पावर ग्रिड को फोड़ना है, क्रैक करना है, लगभग फैब तक इसका पेपर है, तो एक बढ़िया जनवरी और साथ ही दिसंबर ये पूरा टाइम आप लोगों को मिल रहा है, बढ़िया शानदार तरीके से इसको यूटिलाइज कीजिए। और मेरे साथ जुड़िए आप फास्ट ट्रैक कोर्स में, जो कि पूरी तरीके से समर्पित है पावर ग्रिड को। एकदम बढ़िया चल रहा है कोर्स, टाइमली सिलेबस खत्म, प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी और कहीं ना कहीं आपके सिलेक्शन में एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान निभाने वाला बैच साबित होगा। बोलो बाबा केदारनाथ की जय।